हेलो स्टूडेंट्स, सो आज मैं अपने अनुमान सीरीज़ का फिफ्थ सेशन लेके आया हूँ, ठीक है। अ, इससे पहले चार सेशंस में मैंने आपसे बात कर ली थी, ठीक है, डिफरेंट स्टेट्स की। आज मैं बात करने जा रहा हूँ एक और state, that is basically the West Bengal, ठीक है। अच्छा, इस पार्ट के अंदर जो आपको पता है, जैसा कि आपका जो रैंक NEET में आया है, ठीक है, उस NEET की रैंक के बेसिस पर आप किस कॉलेज को प्रेडिक्ट कर सकते हैं, ठीक है, on the basis of 2019 and 2020। मैं आज आपको ये बात बताने जाऊंगा कि आपकी रैंक के अकॉर्डिंग आपको कौन सा कॉलेज, ठीक है, वेस्ट बंगाल का मिल सकता है। बट मैं मेनली बात करने जा रहा हूँ 85% स्टेट कोटा की। यानी आपको ये बात सभी को पता है कि जो आपका NEET 2021 हुआ है उसमें 15% सीट्स जो हैं वो किसी भी स्टेट के कॉलेजेस की वो ऑल इंडिया कोटा AIQ से भरी जाएंगी, बाकी 85% जो है वो स्टेट कोटा से भरी जाएंगी। सो जो 85% स्टेट कोटा है उसके अंदर जो बंगाल डोमिसाइल वाले स्टूडेंट्स हैं, that is West Bengal domicile वाले, उन लोगों के लिए आज मैं बात करूंगा, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं फ्रॉम वेरी फर्स्ट। देखो ज़रा, ठीक है, सबसे पहले 85% स्टेट कोटा, जैसा मैं आपको बोल चुका हूं उसी की बात कर रहा हूं, ठीक है। सबसे पहले मैं बात कर रहा हूं open category, that is general की, ठीक है। इस जनरल कैटेगरी के अंदर जहां मैं देख रहा हूं सबसे पहले main college, that is medical college of Kolkata, ठीक है, 4366 रैंक तक आपका स्टूडेंट्स को मिला है। जिन स्टूडेंट्स की रैंक, ठीक है, ज़ीरो या सॉरी वन से लेके 4366 तक है बेसिकली, उन स्टूडेंट्स को मेडिकल कॉलेज कोलकाता, जो कि बहुत पुराना कॉलेज है, वो मिला था बेसिकली। इसके अलावा एनएसएमसी कोलकाता, ठीक है, आईपीजीएमईआर कोलकाता, ठीक है, पीजीकेएमसी कोलकाता, ठीक है, सीएनएमसी कोलकाता, सारे के सारे जो टॉप इंस्टीट्यूट्स हैं पांच, ठीक है, वो विद इन आपकी 15,000 जो रैंक है उसके अंदर जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट्स को मिले थे। इसके बाद अगर मैं आगे बढ़ता हूं, ठीक है, so college of medicine Kolkata, ठीक है, बीएमसी बुर्डवान, ठीक है, कॉलेज ऑफ मेडिसिन कालवानी, ये सब कॉलेजेस जो हैं, ठीक है, अप टू 18,000 टू 30,000, ठीक है, एमएमसी मुर्शिदाबाद, ठीक है, ये सारे कॉलेज जो हैं बेसिकली वो 15K से लेके और थर्टीन के, थर्टी के तक का जो रैंक है उस रैंक तक जिन भी स्टूडेंट्स ने स्कोर किया था, ठीक है, that is all India rank. Jin students की ऑल इंडिया रैंक जो है वो 15,000 से 30,000 तक थी, उन स्टूडेंट्स को ये कॉलेज मिल गए थे, ठीक है। अच्छा, थर्ड, अगली बात करता हूं 31 या 32,000 से लेके और 37,000 तक, ठीक है, जिन स्टूडेंट्स की रैंक अप टू 37,000 थी, ठीक है, और वो बिहार बंगाल के अंदर लाई करता था, किस में, जनरल कैटेगरी के अंदर, तो उस स्टूडेंट को गवर्नमेंट कॉलेज जो है वो अलॉट हो गया था 2020 के डाटा के बेसिस पर, ठीक है। अच्छा, अब मैं आगे बात करता हूं, नेक्स्ट, अगर मैं ओबीसी कैटेगरी की बात करता हूं, on the basis of rank अगर मैं इसके लिए बोलता हूं, सो 6556, ठीक है, जो टॉप मेडिकल कॉलेज है, ठीक है, वो इस रैंक पर जो भी बंगाल के डोमिसाइल स्टूडेंट्स थे, जिनके पास में बंगाल का, अ, मूल निवास कह सकते हैं आप, डोमिसाइल सर्टिफिकेट था, उन स्टूडेंट्स को ये कॉलेज अलॉट हुए थे। इसके बाद में अगर मैं मेन कॉलेजेस की बात कर लेता हूँ, सो अप टू 6000 से लेके और अप टू 20,000 तक, यानी 20K तक अगर आप ओबीसी कैटेगरी में लाई करते हैं या आपकी कैटेगरी ओबीसी है, ठीक है, सो आपको उस केस में जो मेन टॉप मेडिकल कॉलेजेस हैं कोलकाता के, वो सारे के सारे मिल गए थे, ठीक। अच्छा, इसके आगे अगर मैं बढ़ता हूं तो 21,000 से लेके और 35,000 तक, ठीक है, 20,000 से लेके 35,000 तक बाकी कॉलेजेस, ठीक है, जो भी थे बंगाल के, वो गवर्नमेंट कॉलेजेस स्टूडेंट्स को, ओबीसी कैटेगरी वालों को मिल गए थे। फाइनली अगर मैं देखता हूं तो अप टू 38 के जिन स्टूडेंट्स की रैंक, ठीक है, 38 के तक थी, वो भी कौन सी रैंक, सिर्फ ऑल इंडिया रैंक की बात कर रहा हूं, जिन स्टूडेंट्स की ऑल इंडिया रैंक 38 के तक थी, उन स्टूडेंट्स को बंगाल का कोई ना कोई गवर्नमेंट कॉलेज, ठीक है, मिला था, if they belongs to OBC category, ठीक है। अगर उनकी ऑल इंडिया रैंक 38,000 तक थी, then in case वो अगर बंगाल के डोमिसाइल में थे, तब उनको कोई ना कोई कॉलेज अलॉट हो गया था गवर्नमेंट कैटेगरी, ठीक। अच्छा, एक बात आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करता हूं फॉर एससी कैटेगरी। एससी कैटेगरी के लिए अगर मैं जाता हूं, then starting from very basic, that is 35K से लेके, ठीक है, 35K से लेके अगर मैं बात करता हूं सो 80K तक, बल्कि 90K तक अगर मैं बात करता हूं सो 90K तक कोलकाता के जो मेन कॉलेजेस थे वो एससी कैटेगरी के स्टूडेंट्स को अलॉट हो गए थे। जिन स्टूडेंट्स की रैंक, ठीक है, वन से लेके और 90,000 तक थी ऑल इंडिया रैंक, है ना, ऑल इंडिया रैंक जिनकी 90,000 तक थी, उनको जो कोलकाता के मेन कॉलेजेस हैं उनमें से कोई ना कोई जो है वो अलॉट हो ही गया था, ठीक। आगे बात करते हैं नेक्स्ट, अगर और कॉलेजेस को देखते हैं अपन, सो इन कॉलेजेस के अंदर, ठीक है, आप देख रहे हैं कि 1 लाख और 30,000 तक अगर किसी की रैंक है, ठीक है, 1,30,000 तक अगर किसी स्टूडेंट की रैंक थी, ठीक है, और वो एससी कैटेगरी के अंदर अगर बिलोंग करता है, ठीक है, तब उसको कोई भी गवर्नमेंट कॉलेज जो कोलकाता, सॉरी बंगाल से है बेसिकली, उसको मिल गया था। और जो कोलकाता के मेन कॉलेजेस हैं, they will be up to 90 के, वो लगभग 90,000 रैंक तक मिल गए थे स्टूडेंट्स को, ठीक है। इसके अलावा last that is ST category की बात करता हूं। सो एसटी कैटेगरी के अंदर मैं स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले एट वन एट सेवन यानी one lakh eighty seven thousand के अगर मैं बात करता हूं, वन लाख एटी सेवन के से लेके, ठीक है, और अगर मैं यहाँ बात करता हूं तो four lakh forty one thousand तक का अगर आपका रैंक है, यानी एक लाख, ठीक है, सत्तासी हज़ार पर भी टॉप मेडिकल कॉलेज जो थे वो आपको मिल रहे थे, ठीक है। इसके बाद अगर आप आगे बात करते हैं then in case चार लाख इकतालीस हज़ार, मतलब आपकी रैंक अगर साढ़े चार लाख तक है और आप एसटी कैटेगरी के अंदर बिलोंग करते हैं, ठीक है, तब आपको कोई ना कोई गवर्नमेंट कॉलेज बंगाल का मिल जाना है, ठीक। अच्छा, that means मुझे एक मोटा मोटा सा एक बात अंदाज़ा समझ में आ गया कि अगर मैं जनरल कैटेगरी में हूँ तो मुझे पैंतीस हज़ार तक रैंक लानी है, ठीक, तो तो मेरे को गवर्नमेंट कॉलेज मिल रहा है। अगर मेरी रैंक अड़तीस हज़ार तक है और मैं ओबीसी कैटेगरी में हूँ तो मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिल रहा है। एससी कैटेगरी के अंदर मुझे जो गवर्नमेंट कॉलेज मिले थे वो वन लाख थर्टी थाउजेंड तक, और एसटी कैटेगरी के अंदर मुझे जो गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट हुए हैं वो फोर लाख फोर्टी थाउजेंड तक अलॉट हुए। मीन्स इस ईयर के स्टूडेंट्स को भी अगर इतनी रैंक तक हैं तो वो कॉलेज में एडमिशन के लिए प्रिपरेशन शुरू कर सकते हैं, ठीक। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। अब अगर आप चाहें तो जो प्राइवेट कॉलेजेस हैं और जो गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं उनके दोनों के डाटाज मैंने यहाँ पर रखे हुए हैं, ठीक। इसके अलावा आप चाहें सो जो आपकी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है उसकी मैंने टेबुलर फॉर्म में ही सिर्फ रखा है डाटा, तो इस चीज़ को भी आप ध्यान रखिएगा, ठीक। एक चीज़ और, यहाँ जो ये येलो कलर्ड कॉलेजेस हैं, ये येलो कलर्ड कॉलेजेस सारे गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं और जिन पर मैंने ये येलो डॉट नहीं लिया है they are the private colleges of West Bengal basically. इनकी भी मार्क्स और रैंकिंग जो है वो मैंने एक बार पुट की है जितना डाटा अवेलेबल था उससे, ठीक है। सो आप इनको भी चाहें, ठीक है, सो अकॉर्डिंगली देख सकते हैं, ठीक। सो इसका अगर आप चाहें तो स्नैप भी ले सकते हैं और अगर आप चाहो तो आप अपने जो कंपटीशन का NEET का जो telegram group है उस पर आके भी अपने इन पीडीएफ्स को मुझसे ले सकते हैं, ठीक। अगर आपको इसके अलावा भी कोई query रहती है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको नंबर भी मिल जाएंगे। आगे बढ़ता हूं, ये तो बात थी कब की, 2020 के डाटा की। अब मैं बात करता हूं 2019 के बेसिस पर। सो 2019 के बेसिस पर जब मैं 85% स्टेट कोटा के लिए बात करूंगा, then general category के लिए जैसे अगर मुझे बताया जाता है कि पुरुलिया एक्चुअली में खुला ही आपका 2020 में था, ठीक है, तो एस्टेब्लिश ही उसका पहला सेशन था वो। सो 5000 रैंक पर आपका मेडिकल कॉलेज कोलकाता जो है वो अलॉट हुआ है स्टूडेंट्स को, ठीक है, और अप टू 20,000, ठीक है, अप टू 20,000 जो मेन कॉलेजेस थे, ठीक है, कोलकाता के, वो स्टूडेंट्स को अलॉट हो गए थे। इसके बाद अगर आगे बात करते हैं सो अप टू 34,000, ठीक है, जो स्टूडेंट्स की रैंक थी उनको बाकी colleges, and up to 39,000, up to 39,000 जिस स्टूडेंट की जनरल कैटेगरी में रैंक थी, ऑल इंडिया रैंक, ठीक है ना, रैंक ऑल इंडिया ही है, पूरे के पूरे टेबल में, पूरे के पूरी स्लाइड्स में सिर्फ और सिर्फ ऑल इंडिया रैंक्स की ही मैंने बात की है। तो 39,000 अगर किसी स्टूडेंट की रैंक है, ठीक है, और वो बंगाल के डोमिसाइल में है, तो उसको 2019 में गवर्नमेंट कॉलेजेस अलॉट हो गए थे, ठीक है। यही डाटा 2020 में thirty eight thousand, thirty five thousand था बेसिकली। तो अगर आपकी 35 से 38 के बीच में रैंक है, ठीक है, सो फाइनली आपको कोई ना कोई गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा, ठीक। अच्छा, और अगर आपको टॉप कॉलेजेस का कुछ दिमाग में रख के चलते हैं आप, तो वो आपको ट्वेंटी के यानी 20,000 रैंक तक मिल जाएंगे, ठीक। आगे बात करता हूं, नेक्स्ट इज बेसिकली ओबीसी, ठीक है। ओबीसी के लिए अगर मैं देख रहा हूं तो 6,500 यानी 6.5 के पर आपके मेन जो गवर्नमेंट कॉलेज था, टॉप मेडिकल कॉलेज, वो मिला। उसके बाद में 21,000 और बेसिकली से 30,000 तक आपको जो मेन कॉलेज थे वो अलॉट हुए थे। इसके बाद और आगे बात करते हैं, सो 43,000 तक, ठीक है, जिन स्टूडेंट्स की रैंक थी, यही डाटा थोड़ा सा डिप किया था, 39,000 तक था ये डाटा इन द सेशन 2020। यहाँ 43,000 तक जिन स्टूडेंट्स की रैंक थी उनको मिल गया था, ठीक, कोई ना कोई government college for MBBS seat basically. Next बात करता हूं फॉर एससी कैटेगरी। जब मैं एससी कैटेगरी का डाटा देखता हूं 2019 का, on the basis of that data मुझे ये दिखता है कि 36,000 से लेके, ठीक है, 36,000 से लेके जिन स्टूडेंट्स की रैंक जो है वो one lakh forty five thousand, ठीक है, वन लाख फोर्टी फाइव थाउजेंड की बीच में जिनकी रैंक थी बेसिकली। यही डाटा थोड़ा सा डिप किया था 2020 में, वन लाख थर्टी थाउजेंड तक के स्टूडेंट्स को ये गवर्नमेंट कॉलेज जो है वो अलॉट हो गए थे। सो वन लाख फोर्टी थाउजेंड या फोर्टी फाइव थाउजेंड तक 2019 में स्टूडेंट्स को गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट हुए थे if they belongs to the SC category basically, ठीक है। बट कंडीशन ध्यान रखिएगा, this data is for, uh, basically जो बंगाल के डोमिसाइल स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, जो बंगाल के बाहर के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ये चीज़ नहीं है, ठीक। आगे बात करते हैं, next one is ST category, ठीक है। अगर मैं एसटी कैटेगरी में बात करता हूं तो उस केस में जो स्टूडेंट्स थे जिनकी रैंक 1,83,000 थी उनको टॉप मेडिकल कॉलेज जो है वो कोलकाता का या कह सकते हो कि बंगाल का मिल गया था। इसके अलावा जिन स्टूडेंट्स की रैंक जो है वो 5 लाख तक थी, ठीक है, यानी 1,83,000 से लेके 5 लाख तक के बीच में अगर किन्हीं स्टूडेंट्स की रैंक थी and they belongs to ST category, in that case he or she can get a government medical college, ठीक है, uh, on the from state quota basically, ठीक है। तो 5 लाख रैंक तक आपको कोई ना कोई गवर्नमेंट कॉलेज स्टेट कोटा से मिल जा रहा था, ठीक। अगर मैं सारे के सारे 2019 के डाटा को समअप करने की कोशिश करता हूं, ठीक है, सो उस केस में अगर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी आपको देखना है तो उसका डाटा आपको यहाँ मिल जाएगा, ठीक है। इसको मैंने टेबुलर फॉर्म में ही रखा था सिर्फ, ठीक है। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के बारे में वैसे भी आप लोग जानते होंगे, जो अनरिजर्व कैटेगरी या फिर कह सकते हो कि जो जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं, those are economically somewhat weaker, ठीक है, वो स्टूडेंट्स, ठीक है, इस कोटे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। They have a 10% quota in, uh, basically the जो भी आपका इसका टोटल है उसका ten percent approx E W S में मिला था, ठीक। तो ये चीज़ भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखनी है, बट इसके लिए आपको अलग से सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ती है। ये अगर आपके पास नहीं है और आप इस कैटेगरी में बिलोंग करते हैं तो इसको बनवा के रख लीजिए बिफोर काउंसलिंग, ये भी ध्यान रखना, ठीक। अच्छा, इसके अलावा ये तो थी बात उन लोगों के लिए जिन लोगों ने 2020 के पे मतलब पूरे साल में बहुत मेहनत की, 21 में मेहनत की, अब जाके उन्होंने इस साल का पेपर दिया तो उनकी कोई ना कोई रैंक अच्छी आई है। अगर आपको लगता है कि आपकी रैंक अच्छी नहीं है, ठीक है, then we are always there for you. हम लोगों का जो बैच है कंपटीशन NEET का अविरल 3 के नाम से, वो बैच आपका फिफ्टींथ ऑफ नवंबर से स्टार्ट हो रहा है। आप चाहें कि आपकी जो पर्सनल केयरिंग है, आप क्या करेंगे, कितना पढ़ेंगे, कितने आपको पेपर्स देने हैं, कितने नहीं देने हैं, कब देने हैं, कब सिलेबस ख़त्म करना है, ये सब अगर आपको लगता है कि हम आपकी केयर करें तब आप उस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। एडमिशन रिलेटेड क्वेरीज आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। इसके अलावा अगर आप चाहें तो हमारा जो यूट्यूब चैनल है कंपटीशन NEET, ठीक है, इस चैनल पर पूरा का पूरा जो कंटेंट है वो फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। आप अगर चाहते हैं कि हम फ्री ऑफ कॉस्ट पूरी की पूरी NEET की प्रिपरेशन कर सकते हैं और एक विदाउट कोचिंग, ठीक है, विदाउट स्पेंडिंग एंड अ सिंगल पेनी, आप चाहें तो पूरी की पूरी प्रिपरेशन को कर सकते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि उस पर इस कंटेंट से इस ईयर भी बहुत बड़े-बड़े रिजल्ट्स आए हैं, ठीक है। कुछ स्टूडेंट्स के जो वीडियोस हैं, जो उनके जर्नी थी, उसको शेयर भी किया हुआ है, आप चाहो तो उसको भी देख सकते हो। इन केस अगर आपको कोई डाउट्स वगैरह आते हैं, then there is a Telegram channel which is open for all. जो पेड बैचेस हैं अविरल फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, उनके अलावा जो जनरल स्टूडेंट्स हैं वो भी अपने इस telegram group पर अपने डाउट्स को पोस्ट कर सकते हैं, ठीक है। मोस्ट प्रोबेबली आपको ये जो पार्ट है वो जल्दी ही मिल जाएगा, ठीक है। सो कंपटीशन NEET जो है वो आपको कंपटीशन NEET के नाम से हमारा telegram group है, ठीक है। So that's all for this day, bye bye, take care दोस्तों।